Hi, it's math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो ये क्वेश्चन एक CAT के मॉक्स का है जो अभी SSC के मॉक्स में रिसेंटली दिख रहा है। One of the best question on the chords within circle but one of the toughest diagram है। मैं चाहता हूं कि वीडियो को करो पॉज और इस क्वेश्चन को करो आप सॉल्व। सो आई होप आपने वीडियो को पॉज किया होगा, इस क्वेश्चन को ट्राई किया होगा। पहली बार में आपको लगा होगा कि क्वेश्चन गलत है, डायग्राम वाइज क्वेश्चन बन नहीं रहा है। दूसरी बार ट्राई किया होगा तो लगा होगा नहीं नहीं अभी भी कुछ प्रॉब्लम है, मतलब आप इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम्स खोज रहे होंगे, क्वेश्चन को नहीं सॉल्व कर रहे होंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि क्वेश्चन में प्रॉब्लम्स कैसे होते हैं Two chords में। तो अब आपको एक बात मैं बताता हूं कि इस टाइप के क्वेश्चंस का डायग्राम आपको सपने में नहीं आएगा। तो बनाना कैसे है आपको, अगर कभी भी Two chords के साथ मल्टीपल Angles दिखना स्टार्ट होते हैं तो इस क्वेश्चन को कैसे अटैक करते हैं मैं आज आपको बताऊंगा। एग्जाम्स में अगर आपके पास आ गया तो बहुत अच्छी बात है। अगर डायग्राम बन के क्वेश्चन आया तो उसमें बहुत ज्यादा टेंशन लेते नहीं है, लेकिन two chords with the multiple angles का डायग्राम कैसे बनता है आपको पता होना चाहिए। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इस क्वेश्चन में प्रॉब्लम कहां कहां पे आता है। तो सबसे पहले तो circle हमारे पास एक दिखता है, we have a centre O, हमें पता होता है। एक कॉर्ड को ड्रॉ करना बहुत ज्यादा बड़ी बात नहीं होती है। कॉर्ड क्या है, PQ, इसको ड्रॉ करना बहुत बड़ी बात नहीं होती है। बट दूसरा कॉर्ड जो RS है उसको ड्रॉ करना बहुत बड़ी बात होती है, बिकॉज ये सब कुछ PQ के रेफरेंस में चलता है। अगर PQ यहां पे है तो R और S यहां पे भी हो सकता है या S और R यहां भी हो सकते हैं। मतलब इसके दो पॉसिबिलिटीज हैं कि किस पॉइंट को R किस पॉइंट को S माना जाए हमें नहीं पता है। तो सबसे बड़ा पंगा तो यहीं पे दिखता है कि मैं RS को कैसे मानूं। चलो मैंने मान लिया कि RS कहीं से मैंने ड्रॉ कर दिया है, वो डायग्राम क्या हुआ, चलो किसी तरह भी मैंने मान लिया कि मैं यहाँ पे S ड्रॉ कर दिया, यहाँ R ड्रॉ कर दिया, लेकिन इसके बाद भी ये प्रॉब्लम होता है कि ये एस आर यहां पे है, मतलब इस सेंटर के इधर है या सेंटर के इधर है, हमें नहीं पता होता है। तो आपको पता है कि प्रॉब्लम्स कितनी है, आपको इसमें तीन प्रॉब्लम्स हैं। पहला प्रॉब्लम है कि एस आर कहां पे होगा, अगर हमने निकाल भी लिया तो क्या एस आर मेरे सेंटर के इधर होगा या सेंटर के इधर होगा, हमें नहीं पता है। अगर आपको इतनी बातें नहीं पता है तो क्वेश्चन तो आपसे गलत होना ही होना है। तो पता क्या क्या है आपको, इस पे गौर करना होता है। तो Two chords मल्टीपल Angles में हम स्टार्ट कैसे करते हैं उससे पहले आपको कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट मैं बताता हूं जो आपको पता है, और उसी बेसिक कॉन्सेप्ट से इसको स्टार्ट करते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट। अगर आपके पास एक circle होता है तो आपको पता होता है कि एक कॉर्ड अगर किसी side, one side of the centre अगर एक एंगल थीटा बनाता है मान लो, तो वो सेंटर पे टू थीटा एंगल बनाता है, ये मुझको पता है, ये अगर है, और वही कॉर्ड पेरीमीटर पे उसी साइड एंगल क्या बनाता है, थीटा बनाता है। तो ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं हमें पता होनी चाहिए। सेंटर पे बना हुआ एंगल पेरीमीटर पे बने हुए एंगल का डबल होता है, और सेंटर पे बना हुआ जो ट्रायंगल होता है किसी भी circle में वो हमेशा आइसोसेलेस होता है। तो मैंने तीन बातें बोली कि पहले पेरीमीटर एंगल हमारा हमेशा कॉमन होता है अगर कॉमन कॉर्ड है, दूसरी बात सेंटर पे बना हुआ एंगल डबल होता है पेरीमीटर का, तीसरी बात आइसोसेलेस होता है, और चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए मेजरमेंट ऑफ आर्क का। नहीं पता है तो क्या करें, अब नहीं पता है तो क्या करें, बेसिक चलते हैं। अगर आपके पास Two chords है, मान लो अगर आपके पास कॉर्ड क्या है A B C D, two chords है, तो आपको ये पता है कि ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, बस इतना ही पता है। ये एंगल थीटा बना कौन रहा है, एडी, तो ये एंगल थीटा भी आपका क्या होगा, एडी बनाएगा। ये अगर एंगल अल्फा है तो ये बना कौन रहा है, बीडी, तो बीडी यहां पे भी अल्फा बनाएगा एंड सो ऑन। तो ये बेसिक प्रॉपर्टी अगर आपको पता है तो आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अभी तक मैंने कॉर्ड कट की बातें नहीं की है। जब भी मल्टीपल Angles होता है तो आप कॉर्ड कट की बातें नहीं करते हैं, आप बेसिक पे काम करते हैं। तो चलिए क्वेश्चन को बेसिक से सॉल्व करते हैं। अब ये डायग्राम है आपका, बट ये डायग्राम बना कैसे, आपके दिमाग में तो ये आएगा नहीं। तो अब मैं आपको बताता हूं कि डायग्राम बना कैसे, दिमाग में कैसे लाएंगे। तो चलिए उसके लिए बेसिक से सॉल्व करना इसको बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले बेसिक में हमें एक circle तो ड्रॉ करना होता है, उसका सेंटर लेना होता है। आप ले लो कोई भी पॉइंट पी क्यू ले लो, this one is the P and Q is the one of the chord. मैं पी क्यू क्यों लिया, बिकॉज देखो यहाँ पे पी पी बहुत ज्यादा है। अगर आर एस में आर आर बहुत ज्यादा होता तो मैं आर एस लेता। पी और क्यू बहुत बार दिखा है। अब जो अगला लाइन है, T is the point of intersection of P and Q R S. मैं कॉर्ड इंटरसेक्शन नहीं ड्रॉ करता हूं। और एस टी क्यू पॉइंट है तो इसको हम लोग सबसे लास्ट में दिमाग में लगाने की कोशिश करेंगे या बीच में कहीं डालेंगे, अभी नहीं डालूंगा। O is the centre, O centre है मेरा, पी ओ एस थर्टी डिग्री है, मतलब पी यहां पे है, ओ यहां पे है, थर्टी डिग्री कहीं यहां पे होगा, आपको पता है छोटा सा सेंटर पे वो थर्टी डिग्री बना रहा है। मैंने अभी मुझको करना क्या है, मुझको आर एस ड्रॉ करना है। मैंने एस यहां पे लूंगा, मैं यहां पे एस नहीं ले सकता ना, बिकॉज पी ओ एस थर्टी नहीं दिख रहा है। पी यहां पे है, ओ यहां पे है, एस थर्टी डिग्री यहां पे होगा। मैं एंगल नहीं बनाऊंगा, मैंने इसके रेफरेंस में एस लिया, मुझको पता है, ठीक है। अब मुझको क्या करना है, आर एस। अब देखो इस पॉइंट को देखना है, एस और आर जो होगा वो सिक्सटी। अगर मैं यहां पे बना दूं, चलो ये मैंने यहां बना दिया, तो ये आपका टी है, ये सिक्सटी नहीं दिख रहा है मुझको, ऐसा लग रहा है ये सिक्सटी नहीं दिख रहा है, ये सिक्सटी से ज्यादा है। नाइंटी डिग्री देखो यहां पे होता है, ये नाइंटी डिग्री का, ये सिक्सटी से ज्यादा है। तो मैं चाहता हूं कि एंगल सिक्सटी जैसा दिखे, तो एंगल सिक्सटी जैसा थोड़ा सा छोटा दिखेगा। दिस फिगर इज आर, ये फिगर मेरा क्या है, टी है, और ये एंगल क्या है, सिक्सटी। तो आप सबसे पहले सेंटर पे बने हुए एंगल के हिसाब से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये भी सेंटर पे बना हुआ एंगल है क्या? नहीं, ये सेंटर पे बना हुआ एंगल नहीं है। ये एंगल जो है पी क्यू ओ है, पी क्यू ओ, आप इसको बना लो, ये पी क्यू ओ है, ये फोर्टी डिग्री है, ये मुझको पता है। सबसे पहले हम लोग सेंटर पे बने हुए एंगल के हिसाब में काम करते हैं।
कि POS 30 डिग्री है तो OSS यहाँ पे होगा, इसके रिस्पेक्ट में R यहाँ पे होगा, बिकॉज और कहीं नहीं दिख रहा है। अब आपका डायग्राम पूरा हो गया है, आप क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आपके पास पॉइंट्स क्या है, P, पॉइंट्स क्या है Q, पॉइंट क्या है S, पॉइंट क्या है R। इस पे आपको करना क्या है, साइक्लिक क्वाड्रेटर क्रिएट कर दो। साइक्लिक क्वाड्रेटर आप जैसे क्रिएट करना स्टार्ट करोगे आप बहुत कुछ सॉल्व करना स्टार्ट कर दोगे। तो चलिए हम साइक्लिक क्वाड्रेटर पे काम कर रहे हैं। हमने साइक्लिक क्वाड्रेटर क्रिएट किया, हमने इस एंगल को ड्रॉ कर दिया 60 डिग्री, हमने इस एंगल को ड्रॉ कर दिया 40 डिग्री, हमने इस एंगल को ड्रॉ नहीं किया है। देखो पी एस सेंटर पे 30 डिग्री बनाता है, अगर मैं इस फिगर को ड्रॉ कर दूं तो फिगर बहुत ज्यादा गंदा हो जाएगा, मैं ड्रॉ नहीं करना चाहता हूं। पी एस अगर सेंटर पे, this P S, P S अगर सेंटर पे 30 बनाता है तो ये एंगल मुझको पता है 15 डिग्री होगा, बिकॉज अगर आपके सेंटर पे 30 बनता है तो इधर आपका 15 बनता होगा और ये एंगल आपका क्या होगा, 15 डिग्री होगा, आपको पता है। यहां ठीक है, ये मेरा एंगल कितना है 60 डिग्री, वर्टिकली अपोजिट, 60 प्लस 15 75, 105 ये एंगल होगा, मुझको ये पता है। अब देखिए यहां पे आपका क्या है, ये भी आपका एंगल क्या होगा 105, आपको ये पता है। अब देखो अगर मैं इसको यहां से यहां मिला दूं, मैं रेड पेन ले लेता हूं तो ज्यादा बेटर होगा, मैं अगर इसको यहां से यहां मिला दूं तो ये अगर एंगल आपका 40 डिग्री है तो ये एंगल भी आपका 40 डिग्री होगा, और ये एंगल आपका कितना होगा, तो ये जो एंगल होगा ये आपका 100 होगा, बिकॉज 40 आप ट्रायंगल में किस में काम करो, PQO में, इस रेड ट्रायंगल में ये 40 है, ये 40 है, 80 है, तो ये क्या होगा 100 डिग्री, ये आपको पता है। अब मैं बताता हूं कि देखो ये जो टोटल एंगल था ये एंगल आपका 105 है, यहाँ 40 है, तो ये जो छोटा वाला एंगल होगा ये 65 डिग्री होगा, ये मुझको पता है। इसको यहां से यहां फिर से ड्रॉ करते हैं। अब ये 65 है, देखो ये आपका आइसोसेलेस है, तो ये एंगल भी आपका 65 होगा, आपको पता है। 65 65 130 होता है, तो ये एंगल क्या होगा 50 डिग्री होगा। देखिए क्यू आर पे सेंटर पे टोटल 150 डिग्री एंगल बनाता है, तो क्यू आर कहीं पेरीमीटर पे उसका हाफ मतलब 75 डिग्री बना रहा होगा। यही इसका आंसर है। ये बहुत बेसिक से ज्योमेट्री के कॉन्सेप्ट पे है, बट फिगर बनाना इसका बहुत टफ है। तो जब भी अगर आपके पास मल्टीपल कॉर्ड्स के क्वेश्चंस दिखे और बहुत सारे क्वेश्चंस में Angles देखना स्टार्ट करे, तो आप स्टार्ट करो किससे, एक कॉर्ड ड्रॉ करो, दूसरे कॉर्ड को ड्रॉ मत करो, सेंट्रल एंगल खोजना स्टार्ट करो। ये दो एंगल सेंटर के साथ बन रहे थे, तो पहले मैंने इस 40 डिग्री को ड्रॉ कर दिया, मुझको पता है एस यहाँ पे है, तो ये इसके साथ 30 बना रहा होगा, तो 30 यहाँ पे आएगा और रिस्पेक्ट यहाँ पे जाएगा। अब आप क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट कर दिए, क्वेश्चन हो जाएंगे। एक्चुअली में जो ये क्यू है, ये क्यू और इधर होना चाहिए था इस 150 को बनाने के लिए, बट यही हमारा डायग्राम है। अगर आपको कहीं पे भी डाउट हो तो वन बाय वन करके सॉल्व करो। सो एक्चुअली डायग्राम ये होगा जहां पे क्यू थोड़ा सा लेफ्ट साइड होगा, बट ये सपने में तो आपको आएगा नहीं। तो आपका जो डायग्राम था उसमें आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले PQ को ड्रॉ करना है और PQ, P और Q जो सेंटर के साथ एंगल बना रहा है उसको ड्रॉ करना है, वो एंगल क्या होगा 40 डिग्री। फिर इसको ड्रॉ करना है, ये एंगल क्या होगा 40 डिग्री। अभी तक क्यू के बारे में आप टी के बारे में ख्याल मत लगाइएगा, ये 40 40 होगा, तो ये एंगल मेरा क्या होगा 100 डिग्री। हमने यहां तक तो निकाल दिया। उसके बाद जो अगला एंगल दिया है ये क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है 30 डिग्री यहां से यहां। अगर यहां 30 डिग्री है तो मुझको पता है कि 15 डिग्री बहुत छोटा सा बन रहा होगा, वो एस और पी कहीं पे बना रहे होंगे 15 डिग्री। ये एंगल 15 डिग्री है और मैंने इसको आर मान लिया, बिकॉज सेंटर पे आपका अगर 30 बनता है तो पेरीमीटर में आप कहीं 15 डिग्री छोटा सा बना रहे होंगे। ये आपका आर है, यहाँ पे 60 है, यहाँ पे 60 है, तो 60 और 15 आपका 75 हो जाएगा। ये टोटल आपकी 105 होगी। छोटा एंगल अगर आपका 40 है तो ये 65 होगा। फिर आप इसको यहाँ से यहाँ मिला सकते हैं, 65 यहाँ पे है तो ये आपका 65 होगा। 65 65 130, ये जो टोटल एंगल होगा ये 50 होगा। ये एंगल आपको पहले से 100 हमने सबसे पहले निकाला था, टोटल एंगल 150 होगा। अगर सेंटर पे 150 बन रहा है तो यहाँ 75 होगा और आंसर होगा। बट इसके पहले आपको डायग्राम बनाना होगा और डायग्राम आपके सपने में तो नहीं दिखेगा ना। अगर डायग्राम सपने पे नहीं दिखता है तो हमें प्रोसेस फॉलो करना होता है और प्रोसेस यही है कि हम पहले सेंटर पे फिगर बनाते हैं, उसके बाद फिगर को कहीं और शिफ्ट करते हैं। तो this one is a question जो बहुत पहले CAT मॉक्स में दिखा था, बाद में वहां से उन्होंने उसको उठा के SSC मॉक्स में डाल दिया है, जो आपको बहुत कुछ सीखने में हेल्प करता है। तो this is one of the question जो आपको बहुत कुछ सिखाता है कि ज्योमेट्री में भी प्रोसेस होते हैं और प्रोसेस कैसे होते हैं from centre to onwards. I hope आपने बहुत कुछ सीखा होगा। इस क्वेश्चन को आप प्लीज अपने प्लेलिस्ट में सेव कर लीजिएगा, आगे देख लीजिएगा या स्क्रीनशॉट लेके रख लो, या अगर आप कहीं नोट करते हो तो इसको नोट करके रख लो। This is going to help you in your examination in every way possible. So myself Amiya, मैं अपना बेस्ट देना चाहता हूं, आप अपना बेस्ट दीजिए and let's crack the examination. God bless you, happy learning and bye bye.